अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम केमिस्ट्री का सिक्स चैप्टर पढ़ रहे हैं। कल हमने सल्यूट, सॉल्वेंट और सॉल्यूशन के बारे में पढ़ा। आज हम आगे पढ़ेंगे सैचुरेटेड सॉल्यूशन, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन और सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन के बारे में। स्टार्ट करते हैं saturated solution. When a small amount of solute is added in the solvent, solute dissolve very easily in the solvent. अगर हम किसी सॉल्वेंट में, सॉल्वेंट कौन सा हम लेते हैं, वाटर। हम आम एग्जाम्पल जो सोल्यूशन के लेते हैं वो वाटर और शुगर का है। तो उसने कहा हुआ है कि अगर हम एक गिलास, फॉर एग्जांपल, अगर हम एक गिलास पानी लेते हैं तो उसमें हम तीन चम्मच जो है वो चीनी के डाल देते हैं तो वो इजीली डिज़ोल्व हो जाएगा, ठीक है। If the addition of solute is kept on a stage is reached when solute cannot dissolve any more solvent. अगर हम उसमें पाँच चम्मच चीनी डाल देते हैं तो वो इजीली डिज़ोल्व नहीं होगी, क्योंकि एक गिलास पानी की इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो चार पाँच चम्मच जो चीनी के हैं वो डिज़ोल्व कर सकें, ठीक है। At this stage further added solution solute remains undissolved and it settle down at the bottom of the container. तो एक गिलास पानी की कैपेसिटी है कि वो मैक्सिमम जो है, फॉर एग्जांपल मैक्सिमम जो है वो चार चम्मच जो है वो चीनी डिज़ोल्व कर सकता है। उसने चार चम्मच डिज़ोल्व कर ली, लेकिन जो एक्स्ट्रा हमने डाली थी, अगर हमने पाँच चम्मच डाली है तो जो एक चम्मच एक्स्ट्रा हमने डाली है वो उसमें डिज़ोल्व नहीं होगा, वो नीचे बैठना शुरू हो जाएगा, नीचे सेटल डाउन होना शुरू हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन है कि अगर सल्यूट और सॉल्वेंट को हम प्लस करते हैं तो वो सोल्यूशन बनता है, ठीक है। ये मैं आगे आपको समझाती हूँ ये वाला। तो ये इसकी सैचुरेटेड सॉल्यूशन की डेफिनेशन है। A solute containing maximum amount of solute at a given temperature is called as saturated solution. तो उस सोल्यूशन को हम सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहेंगे जिसके अंदर सॉल्वेंट ने मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट को ऑलरेडी डिसॉल्व कर लिया है और वो फर्दर और ज़्यादा सॉल्यूट डिसॉल्व नहीं कर सकेगा। उस सोल्यूशन को हम सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहते हैं, ठीक है। On the particular level a saturated solution is one in which undissolved solute is in equilibrium with undissolved solute. Dissolve नहीं, अनडिसॉल्व नहीं, डिसॉल्व्ड सॉल्यूट, ठीक है। तो इसमें उसने कहा हुआ है कि जो हमारे पास सॉल्यूट डिसॉल्व हो गया हुआ है वो हम क्रिस्टलाइज मतलब क्रिस्टल्स की फॉर्म में दोबारा ऑब्टेन कर सकते हैं। कैसे? उसको हीट अप करके, ठीक है। तो वो छोटे छोटे क्रिस्टल्स की फॉर्म में, पाउडर की फॉर्म में हमें दोबारा मिल जाता है। At this stage dynamic equilibrium is established although dissolution and crystallization continue at a given temperature, but the net amount of dissolved solute remain constant. वही फॉर्मूला कि चीज़ें जितनी हमने लगाई हैं, मतलब कि जितनी हमने ऐड की हैं वो उतनी ही रहेंगी। उनकी चेंज ये हो सकता है कि हमने वो क्रिस्टल फॉर्म में ऐड किया होगा तो बाद में हमें सोल्यूशन जो है वो इवेपोरेट, जो वाटर है वो इवेपोरेट हो गया है तो वो उतना ही वाटर इवेपोरेट होगा। अगर हम उसका नेट अमाउंट निकालें तो वो उतना ही अमाउंट जो है वो निकल आएगी जो हमने ऐड की थी, और सल्यूट की भी उतनी ही अमाउंट निकल आएगी जितनी हमने ऐड की थी। तो सैचुरेटेड सोल्यूशन क्या होता है कि ऐसा सोल्यूशन जो जिसने अपनी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग, मैक्सिमम कैपेसिटी के अकॉर्डिंग जो है वो सलूट को डिजोल्व कर लिया है और वो मैक्सिमम सलूट को डिजोल्व नहीं कर सकता। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है unsaturated solution. A solution which contain lesser amount of solute than that which is required to saturate it a given temperature, it is called unsaturated solution. Such solutions have the capacity to dissolve more solute to become a saturated solution. उसके बाद आ जाता है अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो वो कौन सा होता है? फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया था कि एक ग्लास जो पानी है उसके अंदर कैपेसिटी है कि वो चार चम्मच जो चीनी है वो डिज़ोल्व कर सकता है। तो अगर हम उसमें सिर्फ दो चम्मच चीनी ऐड कर रहे हैं तो मतलब कि वो अभी इसके अंदर कैपेसिटी है उस पानी के अंदर कि वो और मज़ीद दो चम्मच चीनी डिज़ोल्व कर सकता है। तो वो क्या है? अनसैचुरेटेड सोल्यूशन है, क्योंकि वो अभी उसकी कैपेसिटी मज़ीद है डिज़ोल्व करने की, लेकिन हमने दी नहीं है उसको सल्यूट, हमने उसको प्रोवाइड नहीं किया, वो अलग बात है, लेकिन हमने उसके अंदर वाटर की इतनी कैपेसिटी है कि वो और सल्यूट डिज़ोल्व कर सकता है। तो ऐसे सोल्यूशन को हम अनसैचुरेटेड सोल्यूशन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन। तो सुपर सैचुरेटेड क्या होता है? When a saturated solutions are heated they develop further capacity to dissolve more solute. Such solution contain greater amount of solute than is required to form a saturated solution and thus become more concentrated. तो सुपर सैचुरेटेड सोल्यूशन क्या होता है कि हमारे पास अगर सैचुरेटेड सोल्यूशन अवेलेबल है, एक गिलास पानी है हमारे पास, उसमें हमने मैक्सिमम चार चम्मच चीनी जो है वो डिज़ोल्व कर ली है। अब उसके अंदर इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो फर्दर चीनी जो है फर्दर शुगर अपने अंदर डिज़ोल्व कर सके। तो हम क्या करते हैं, हमने उसके अंदर डिज़ोल्व तो करनी है, तो हम क्या करते हैं कि उसको हम टेम्परेचर प्रोवाइड कर देते हैं। जब हम उसको हीट अप करेंगे, उसको चूल्हे पर रख देंगे, तो अगर हम उसके अंदर छः चम्मच चीनी भी डालेंगे तो वो ईजिली डिज़ोल्व कर सकेगा, क्योंकि हमने उसको हीट प्रोवाइड की है, उसकी कैपेसिटी जो है चीनी को डिज़ोल्व करने की वो इंक्रीज़ हो गई है, तो वो छः चम्मच चीनी भी डिज़ोल्व कर लेगा। The solution that is more concentrated than a saturated solution is called is known as supersaturated solution. ऐसा सोल्यूशन जिसकी कप-, जिसके अंदर जो सॉल्यूट की कंसंट्रेशन है वो सैचुरेटेड से ज़्यादा है, ठीक है, वो कंसंट्रेटेड है एज कंपेयर टू सैचुरेटेड, तो उसको हम सुपर सैचुरेटेड कहते हैं। ठीक है, super saturated solutions are not stable, ये स्टेबल नहीं होते, क्योंकि जब हम उसको चूल्हे से उतारेंगे तो जब वो कूल डाउन होगा तो वो दोबारा अपनी पुरानी कैपेसिटी पे आ जाएगा, और जो हमने एक्स्ट्रा चीनी उसके अंदर ऐड की हुई थी वो क्रिस्टल्स की फॉर्म में या पाउडर की फॉर्म में दोबारा नीचे बैठना शुरू हो जाएगी। Therefore, an easy way to prepare a supersaturated solution is to prepare a saturated solution as a high temperature. हम उसको tem-, high temperature देंगे तभी उसकी कैपेसिटी इंक्रीज होगी और सॉल्यूट डिसॉल्व करने की। It is then cooled down to a temperature where excess solute crystallize out. जब वो ठंडा होगा तो जो एक्स्ट्रा सॉल्यूट उसने डिसॉल्व किया है वो क्रिस्टल्स की फॉर्म में बाहर आ जाएगा। And leaves behind a saturated solution, और जो बाकी बचेगा वो हमारे पास सैचुरेटेड सोल्यूशन होगा। नेक्स्ट उसने दी हुई है सोडियम थायोसल्फाइड की एग्जाम्पल दी हुई है कि अगर उसकी ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे वो हमारे पास इतना वाटर है, ठीक है, हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब हमारे पास वाटर है, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस हमारे पास टेम्परेचर है, तो वो इतने ग्राम जो है वो डिज़ोल्व हो सकेगा। अगर इससे कम होगा तो वो अनसैचुरेटेड होगा, अगर इससे ज़्यादा होगा तो वो सुपर सैचुरेटेड होगा, और अगर सिर्फ इतना होगा तो वो सैचुरेटेड सोल्यूशन होगा। दोबारा बता रही हूँ कि अगर ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पे ट्वेंटी पॉइंट नाइन ग्राम से अगर ज़्यादा होगा तो वो सुपर सैचुरेटेड, अगर इतना ही होगा तो सैचुरेटेड, और अगर इससे कम होगा तो वो अनसैचुरेटेड सोल्यूशन होगा। ठीक है, यह आज का आपका टॉपिक था। अगर इसमें से कोई चीज़, कोई भी चीज़ अगर आपको समझ नहीं आई, आप मुझसे दोबारा पूछ लेना, मैं आपको दोबारा समझा दूंगी। या आपने साथ साथ याद करते रहना है और अपनी कॉपीज़ पे भी साथ साथ ही लिखते जाना है। ठीक है, कोई क्वेश्चन हो मुझे कॉल कर लेना या मुझे मैसेज कर लेना नंबर पे या व्हाट्सएप पे, मैं आपको बता दूंगी। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।